Hello friends, welcome to YouTube channel Kalpana's diary. और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये आर्ट जो मैंने खुद से बनाया है और ये भी मैंने एक YouTube channel से ही सीखा है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और मैंने किस तरह से सीखा और मैं किस तरह से चाहती थी कि आपको भी स्टेप बाय स्टेप बताऊँ जिससे आपको भी ये आर्ट आ जाए, वो इस वीडियो में मैंने शेयर किया है। ये आर्ट है तो वैसे एंशिएंट टाइम का, लेकिन ये बहुत ही ब्यूटीफुल और बहुत ही खूबसूरत फॉर्म ऑफ आर्ट है जो कि आप किसी भी चीज़ पे बना दीजिए और वो चीज़ की खूबसूरती दस गुना या आप कह सकते हो सौ गुना अधिक बढ़ जाएगी। मैंने ये देखिए सिंपली एक प्लाईवुड पे ये डिज़ाइन बनाया है और ये देखिए प्लाईवुड का एक कहते हैं ना ट्रांसफॉर्म हो गया है, जो एक खूबसूरत पीस में टर्न हो गया है, जो कि आप कहीं पे भी लगाएंगे तो उस जगह की खूबसूरती में चार चांद लग जाएगी। तो आप ये फॉर्म किसी भी चीज़ पे बना सकते हैं, प्लांटर के ऊपर बना सकते हैं, बॉटल के ऊपर बना सकते हैं, कई डिफरेंट जो मैं आपको आइडिया शेयर करती हूँ आपके साथ। ये मैंने पहली बार बनाया है और यही एक चीज़ अभी मैंने बनाई है, लेकिन मुझे ये बनाने के बाद इतने सारे इंस्पिरेशन मिले हैं कि आने वाली वीडियो में आप मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मैंने ये आर्ट कितने डिफरेंट जगह पे और बनाए हैं। तो चलिए वेस्ट नहीं करते हैं टाइम और अपने वीडियो के साथ शुरू करते हैं। एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है, थोड़ा भी आपको अच्छा लगता है, आपके यूजफुल लगता है कि आपके किसी भी काम आ रहा है, तो मेरे चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब का बटन हिट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए चलिए वीडियो के साथ शुरू होते हैं।
मैंने एक सर्कुलर प्लाई लिया है जिसपे एक वाइट कलर का कोट किया है सिंपल। और अब मैं ड्राइंग बनाने के लिए पहले एक छोटा सा सर्कल बना रही हूँ मेजरमेंट के साथ, और उसके बाद इसके जो सेंटर को सेम लेते हुए मैं एक और बड़ा सर्कल इसके साथ बना दूंगी। वैसे तो हमें कई सारे सर्कल बनाने हैं, ये जो बड़ा सर्कल है वो पेटल के लिए है और जो छोटा सर्कल सेंटर में है उसमें ही हम मंडेला आर्ट करने वाले हैं। और उसके अंदर हम कई सारे छोटे-छोटे सर्कल, जितनी भी आपको पैटर्न उसमें बनाने हैं उसके अकॉर्डिंग आप उसमें सर्कल्स बना सकते हैं। जैसे कि मैंने उसको सेवन सर्कल्स उसके अंदर इक्वल डिस्टेंस पे बनाया है। और अब मैं प्रोटेक्टर की हेल्प से स्ट्रोक्स बनाऊंगी। प्रोटेक्टर के वन साइड में 180 डिग्री के मेजरमेंट से, जैसे 10, 20, 30 करके मेजरमेंट से 180 रहता है, उस तरह से मार्क कर लेंगे। और फिर उसके सर्कल के नेक्स्ट जो सेक्टर है उसमें भी इसी तरह से कर लेंगे, यानी 360 डिग्री का पूरा हम मार्किंग कर लेंगे। उसके बाद डायामीटर्स को हम एक दूसरे से मैच कर देंगे। अपोजिट जो पॉइंट्स हैं उनको मैच करेंगे तो वो डायामीटर्स बनते चले जाएंगे।
देखिए, इस पैटर्न में हमें पूरा का पूरा जो एक स्टेंसिल है वो तैयार कर लेना है। इसी तरह से आप सारे ही सर्कल जो हमने सेंटर में बनाए हैं, जैसे मेरा जो पैटर्न है, मैं थ्री फ्लावर्स बना रही हूँ तो तीनों फ्लावर्स की साइजेस अलग अलग है, लेकिन जो उनका पैटर्न बनाने का वो एक है। पहले आपको इनर सर्कल बनाना है, जिसमें एक आप बहुत सारे सर्कल अंदर बनाएँगे और एक आउटर सर्कल बनाना है, जिसमें वो पेटल्स बनेगा। और इस तरह से आपको पेटल का डिज़ाइन बना लेना है। एक पहले आप जो उसके एजेस हैं, उसमें पहले एक बड़ा सा पेटल बनाएँगे और उसके अंदर जो जगह बचती है, उसको फिल करते हुए अलग अलग छोटा छोटा पेटल्स बना देंगे, जो लगेगा कि लेयर में कई सारे पेटल्स हैं। ये मेरा पहला वाला सर्कल कंप्लीट हो गया है। सेम मैं ऐसे ही अपना दूसरा सर्कल भी कर रही हूँ। और अब हम देखिए इस पे पैटर्न बनाने जा रहे हैं। और मैंने इसके लिए यूज़ किया है ये जो मार्कर आता है परमानेंट मार्कर ब्लैक कलर का यूज़ किया जो कि आपको कहीं भी आसानी से स्टेशनरी की दुकान में मिल जाएगा। वैसे तो ये बहुत डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के मिलते हैं, मैंने ब्लैक यूज़ किया है क्योंकि वाइट पे ब्लैक से बनाऊँगी और जो पेटल्स हैं उनको अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट कलर्स से बनाऊँगी। ये देखिए जो डिज़ाइन मैं बना रही हूँ ना, ये आप अपने अकॉर्डिंग, अपनी क्रिएटिविटी के अकॉर्डिंग कुछ भी डिज़ाइन बना सकते हैं। वैसे मैंने एक पिक्चर भी इसका साइड में लगा रखा है, जो कि आप अगर नहीं स्टार्टिंग कर रहे हैं और आपको आइडिया नहीं है कि किस तरह से बनाना है तो आप मेरा भी पैटर्न देख के बना सकते हैं। नहीं तो आप गूगल पे मंडेला आर्ट लिखिए, वहाँ पे कई सारे डिज़ाइन आपको मिल जाएँगे, इजी डिफ़िकल्ट, अपने अकॉर्डिंग, अपनी चीज़ जिस पे आपको बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप उसमें से सेलेक्ट कर कर देख कर बना सकते हैं। एक बार आपका हाथ सेट हो जाएगा, उसके बाद तो फिर आपको देखने की भी ज़रूरत नहीं है, आप अपनी क्रिएटिविटी से अच्छा अच्छा खूबसूरत खूबसूरत डिज़ाइन बना लेंगे। मंडेला आर्ट की ये खासियत है कि ये सर्कल में ही बनता है और सर्कल में भी जब आप इसको इस तरह से डिवाइड कर देते हैं तो पैटर्न बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होता है, इवनली इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होकर बन जाता है, कहीं कोई डिफिकल्टी नहीं आती है।
ये देखिए, मैंने इस फ़ोटो में दिखाने की कोशिश की है कि जो आप स्ट्रोक बनाए हैं उस पर कितनी इवन से पेटल का डिज़ाइन बन जाता है। ये एक और पिक्चर गूगल से है और इसको देखकर ही मैंने इंस्पिरेशन लिया था कि किस तरह का मुझे पैटर्न बनाना है। ये मेरा बनकर तैयार हो गया है और देखिए, लग रहा है ना खूबसूरत। एक बार आप भी ट्राई कर कर देखिएगा, बहुत ही आसान है। मैं ये नहीं कहूँगी बहुत ही आसान है, लेकिन ये एक ऐसी चीज़ है जो कि आप करने की कोशिश करेंगे तो मुश्किल भी इतनी नहीं है कि ना आप नहीं कर पाएँगे, आप इसे ज़रूर कर लेंगे। लग रहा है ना सुंदर? तो चलिए इसी तरह से हम अपना दूसरा जो आ, सर्कल है, जैसे मैंने तीन फ्लावर्स का अपना पैटर्न बनाया है तो दूसरे सर्कल में भी इसी तरह से पैटर्न बना लेते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप सेम टू सेम बनाइए, आप कुछ भी बना सकते हैं, कोई भी डिफरेंट पैटर्न ले सकते हैं। बस ये था कि सर्कल में ही मैंने तीनों को बनाया है। ये देखिए इक्वली मुझे बनाने में मुश्किल नहीं हो रही है और वो मतलब एक जैसा आपका सिमेट्री बनता जा रहा है। और इसी तरह से मैंने अपना तीसरा भी बना लिया है। अब आता है कलरिंग की बारी। कलरिंग करते समय आपको बस इतनी सी ध्यान देनी है कि जो भी आप पेटल बना रहे हैं वो एक दूसरे पेटल के शेड से अलग हो, जैसे हर पेटल का शेड अलग हो। मैंने पहले जो ऑरेंज कलर का फ्लावर बनाया है उसके लिए मैंने येलो, ऑरेंज और वाइट कलर का यूज़ किया है और बस पेटल के कलर्स मैंने थोड़े अलग अलग एक दूसरे से किए हैं। जिनको शेडिंग नहीं आती है वो भी इस तरह से करके अपने जो फ्लावर का है वो शेड दे सकते हैं। ये मेरा पहला ऑरेंज वाला तैयार हो गया है। दूसरा जो मैंने रेड फ्लावर बनाया है, ये देखिए लग रहा है ना पहला वाला फ्लावर खूबसूरत।
जो रेड फ्लावर बनाया है उसकी शेड के लिए मैंने यूज़ किया है रेड, येलो और वाइट। और जो ब्लू का फ्लावर बनाया है उसके लिए यूज़ किया है मैंने ब्लू, ग्रीन और वाइट। इसी से इन्हीं तीनों कलर से बस मैंने जो लीव्स की शेड्स हैं वो अलग-अलग किए हैं। जो एक साथ जो दो लीव्स हैं उनके कलर एक जैसे नहीं होने चाहिए, बस आपके फ्लावर में शेड अपने आप हो जाएगा। और जो बेस है उसके उस बेस को मैं येलो कर दूंगी और जो साथ में जो जगह बच रही है उसमें मैंने सेमी सर्कल में रेड के शेड किए हैं, ऑरेंज के शेड किए हैं और ग्रीन का शेड किया हुआ है। और उसके ऊपर मैंने भी फिर देखिए सेंटर में जिस तरह से बनाया था मैंने उस तरह से इसका डिज़ाइन बनाया है। रेड वाला बनाते समय मैंने उसमें जो ज्योमेट्रिकल पैटर्न है वो नहीं बनाया था, तो थोड़ी सी मुश्किल हो रही थी मुझे बनाने में। तो फिर मैंने जो नेक्स्ट इसके बाद ऑरेंज वाला फ्लावर बनाया उसमें मैंने प्रोटेक्टर से पहले स्ट्रोक्स बना लिए, उसके बाद वो इवनली अच्छे से बन गया। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप प्रोटेक्टर से लाइन बनाकर ही डिज़ाइन बनाइए, ये इजी भी हो जाता है डिज़ाइन बनाने में और एक जैसा खूबसूरत बनकर तैयार होता है। और इसके साथ मेरा ये देखिए पेंटिंग कंप्लीट हो गई। और आप देखकर मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको किस कैसा लगा। अगर आपको ये पसंद आया तो आप इसे लाइक कीजिएगा और अगर मेरा ये वीडियो आपके थोड़े भी काम आएगा, यूज़फुल रहेगा, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Do take care of yourself.